हेलो गाइस, गुड इवनिंग। कैसे हो आप सब? आपका एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने चैनल iwill पर, जिसमें कि हम कर रहे थे prelims a Day की सीरीज। और आज हम आ जाते हैं अपने नेक्स्ट डे के current affairs के क्विज पर। इसमें भी हम टोटल टेन क्वेश्चंस करवाने वाले हैं। आपको वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, अपने फ्रेंड्स में शेयर कर देना और इसके अलावा जो भी आपका स्कोर हो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना, ठीक है, ताकि आपके जो, अ, स्कोर है या फिर आपका खुद को आपको पता चलता रहे कि हम डेली बेसिस पे जो क्वेश्चंस करते हैं उसमें हमारे जो एक्यूरेसी रेट है या फिर जो हम रैंडम कोई क्वेश्चंस पे टिक करते हैं तो वो हमारा मतलब कितना रेट है, ठीक है, तो उससे आपको पता चलता रहेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के फर्स्ट क्वेश्चन से, ठीक है। आज का फर्स्ट क्वेश्चन हमें क्या बोलता है, article thirty five A of Indian constitution that was recently in news is related to. Article thirty five A जो अभी, अ, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का है उसमें मतलब वो किससे रिलेटेड है, तो आप सभी को पता होगा किससे रिलेटेड है, वो है किससे, special rights to permanent resident of erstwhile state of Jammu and Kashmir से रिलेटेड है। इसमें क्या है, इस आर्टिकल के अकॉर्डिंग जो, अ, अ, जो परमानेंट रेजिडेंट थे जम्मू एंड कश्मीर के उनको कुछ स्पेशल प्रिविलेज मिलती है और जो नॉन रेजिडेंट है उनसे कुछ मतलब प्रिविलेजेस छीन ली जाती हैं, कुछ ऐसा है आर्टिकल थर्टी फाइव ए में। तो ये स्टेटमेंट क्या होगी हमारी, मतलब, अ, इसका आंसर क्या हो गया हमारा डी, ठीक है। तो फर्स्ट क्वेश्चन आंसर हो गया डी। आ जाते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमें क्या बोलता है, वन सेकेंड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, consider the following statements regarding open natural ecosystem in India. Open natural ecosystem के बारे में बताना है। सबसे पहले है open natural ecosystem are diverse ecosystem which include woodland, savannas, scrublands and grassland to rocky outcrop, ravines and dunes. बोल रहे हैं कि ओपन नेचुरल इकोसिस्टम में डाइवर्स इकोसिस्टम होते हैं, जैसे कि वुडलैंड, सवानाज भी हो सकते हैं, स्क्रबलैंड्स भी हो सकते हैं, ग्रासलैंड भी हो सकते हैं, मतलब ये लगभग सारी चीजें हो सकती है। बिल्कुल भाई, ओपन नेचुरल इकोसिस्टम में ये सारी चीजें हो सकती हैं। फर्स्ट स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट है। सेकंड है the environment protection act nineteen eighty six protect against the diversion of ones to development purposes. बोल रहे हैं कि अगर हम किसी ओपन नेचुरल सिस्टम को अगर डेवलपमेंट पर्पस के लिए यूज करते हैं, डाइवर्ट करते हैं, तो वो इन्वायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट में प्रेजेंट है। तो याद रखना कोई भी, कोई भी कंजर्वेशन लॉ जो है वो इन ओपन नेचुरल इकोसिस्टम को प्रोटेक्ट नहीं करता है। यही ड्रॉबैक है कि हमें इनको भी प्रोटेक्ट करना चाहिए, इसके लिए कोई लेजिस्लेशन लाना चाहिए। तो इसके लिए कोई भी लेजिस्लेशन नहीं है, इन्वायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट के अंडर भी ये नहीं आते हैं। तो सेकंड स्टेटमेंट हमारी क्या हो जाती है, रॉन्ग हो जाती है। थर्ड है they also have animal species like black buck and great Indian bustard. तो भाई आप सभी को बता दिया कि भाई ड्यून्स भी होते हैं, रवाइंस भी होते हैं, सवानास भी होते हैं, तो इतने, अ, डाइवर्स टाइप का इकोसिस्टम होता है, तो वहाँ पे ब्लैक बक और ग्रीन, अ, ग्रेट इंडियन बस्टर्ड भी मिल जाते हैं। तो ये स्टेटमेंट भी हमारी क्या है, अ, करेक्ट है, ठीक है। तो थर्ड स्टेटमेंट करेक्ट है, first statement correct, अ, फर्स्ट स्टेटमेंट करेक्ट है, सेकंड स्टेटमेंट रॉन्ग है। तो हमारा आंसर क्या हो जाता है, पूछा क्या है, करेक्ट पूछा है, तो दो स्टेटमेंट हमारी करेक्ट है, एक स्टेटमेंट हमारी रॉन्ग है, तो हमारा आंसर क्या हो जाता है, बी, ठीक है।
ठीक है, तो हमारा ये वाला क्वेश्चन हो जाता है कंप्लीट। आ जाते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमें क्या बोलता है, यांगसे रीजन किस जगह पे लोकेटेड है? यांगसे रीजन तो आप सभी ने बहुत ज्यादा न्यूज पढ़ी होंगी तो उसमें पता होगा अरुणाचल प्रदेश में रीजन है यांगसे रीजन, ठीक है। तवांग सेक्टर ऑफ अरुणाचल प्रदेश में, जहाँ पे बहुत ज्यादा लड़ाई भी चलती रहती है, मतलब इंडिया और चाइना के बीच में एलएसी के कारण, ठीक है, लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल के कारण। तो यांगसे रीजन कहाँ पे है? हमारे अरुणाचल प्रदेश में है, ठीक है। तो हमारा ये वाला क्वेश्चन हो जाता है कंप्लीट। आ जाते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमें क्या बोलता है, हमें बताना है नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा के बारे में, ठीक है। किसके बारे में बताना है? नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा के बारे में बताना है, ठीक है। नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा के बारे में बनाना है। सबसे पहले है national school of drama was setup by ministry of culture government of India. बोल रहे हैं कि ये मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर ने इसको सेटअप किया था सबसे पहले, ठीक है। सेकंड बोल रहे हैं ये, अ, one of the constituent unit है संगीत नाटक अकेडमी के अंडर, ठीक है। One of the constituent unit है, ठीक है, फंक्शन करती है एज कंस्टिट्यूएंट यूनिट। और थर्ड है it mainly financed by voluntary contribution, ये मेनली फाइनेंस होती है वॉलेंट्री कंट्रीब्यूशन से। तो आपको पता होना चाहिए सबसे पहले नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा के बारे में कि ये क्या है, एक फोरमोस्ट थिएटर ट्रेनिंग इंस्टीट्यूशन है वर्ल्ड का एंड ओनली है one of its kind in India. इसको सेटअप किसने किया था? इसको सेटअप किया गया था संदीप, सॉरी, संगीत नाटक अकेडमी ने इसको as one of its constituent in 1959 इसको एस्टेब्लिश किया था, ठीक है। तो ये स्टेटमेंट क्या होगी, रॉन्ग होगी कि इसको मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर ने सेटअप किया था। इसको सेटअप किसने किया था? अ, संगीत नाटक अकेडमी ने, ठीक है। किसने किया था? नाटक, संगीत नाटक अकेडमी ने इसको मतलब सेटअप किया था, ठीक है। तो, अ, फर्स्ट स्टेटमेंट होगी रॉन्ग। और कब सेटअप किया था? 1959 में सेटअप किया था। उसके बाद क्या हुआ, ये बोल रहे हैं कि, अ, इट फंक्शंस, ये अब भी फंक्शन करता है as one of the constituent unit under, देखो संगीत नाटक अकेडमी के अंडर जब ये बना था तब एज ए कंस्टिट्यूएंट यूनिट इसको सेटअप किया गया था, लेकिन 1975 में, 1975 में इसको, अ, जो है एक इंडिपेंडेंट एंटिटी का स्टेटस दे दिया गया। 1975 में इसको इंडिपेंडेंट एंटिटी का स्टेटस दे दिया गया, ठीक है, इंडिपेंडेंट एंटिटी का स्टेटस दे दिया गया। और क्या नाम लेते हैं, किसके अंडर इसको रजिस्टर कर दिया गया? As autonomous organisation society registration act के अंडर, सोसाइटी रजिस्ट्रेशन एक्ट के अंडर इसको रजिस्टर कर दिया गया, ठीक है। तो ये स्टेटमेंट रॉन्ग है कि, अ, ये अभी भी as a constituent unit Sangeet Natak Akademi के अंडर काम करता है, नहीं, अब नहीं करता, अब ये इंडिपेंडेंट ऑर्गेनाइजेशन है। थर्ड है it is mainly financed by voluntary contributions. तो याद रखना इसको मेन फाइनेंस जो करता है ना, मतलब या फिर ब-, बोल सकते हैं फुल्ली फाइनेंस्ड इसको करता है ministry of culture. Voluntary contribution से ये फाइनेंस नहीं होता, इसको कौन करता है? मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर इसको फुल्ली फाइनेंस करता है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंडर, ठीक है। तो ये थर्ड स्टेटमेंट भी हमारी इसके बारे में क्या रॉन्ग है। तो तीनों ही स्टेटमेंट हमसे पूछे करेक्ट स्टेटमेंट, तो तीनों में से कोई भी स्टेटमेंट करेक्ट नहीं है, तो हमारा आंसर क्या आ गया इसका डी, ठीक है।
ये देखो भाई, हमने देख लिया किसके बारे में, नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा के बारे में तो देख लिया, ठीक है। ये संगीत नाटक अकेडमी क्या है, ठीक है, संगीत नाटक अकेडमी के बारे में देखो कि ये कब बनी है, ठीक है। ये अपेक्स बॉडी है परफॉर्मिंग आर्ट्स की फॉर्म में, और ये कब बनी है, 1953 में बनी है, ठीक है, ताकि जो भी इनटेंजिबल हेरिटेज है ना इंडिया की, या फिर जो इंडिया के डाइवर्स कल्चर का पार्ट है उसको बचाया जा सके, जैसे कि म्यूजिक, डांस, ड्रामा, इन सभी के लिए, ठीक है। मैनेजमेंट इसका कौन करती है, याद रखना, इसका मैनेजमेंट करती है जनरल काउंसिल। इसके चेयरमैन को कौन अपॉइंट करता है, संगीत नाटक अकेडमी के प्रे-, अ, चेयरमैन को प्रेसिडेंट अपॉइंट करते हैं, याद रखना, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है, आजकल भाई कुछ भी पूछ रहे हैं, ठीक है। तो इनको कौन अपॉइंट करता है, प्रेसिडेंट अपॉइंट करते हैं, अ, और कितने साल के लिए, 5 साल के लिए, ठीक है। ये कुछ कुछ चीजें ध्यान रखना। फंक्शंस कौन बनाता है अकेडमी की, एम ओ ए, ठीक है, मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन, जो एज 1961 में अडॉप्ट की गई थी, ठीक है। रजिस्टर्ड ऑफिस अकेडमी का कहाँ पे है, न्यू दिल्ली में, ठीक है। और ये क्या है, एक ऑटोनोमस बॉडी है, ये भी क्या है, एक ऑटोनोमस बॉडी है, मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंडर है, 1953 में बनी है। इसी के under as a functional unit कौन सी बनी थी हमारी, 1959 में बनी थी, कौन सा, नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा, जो 1975 में क्या हो गया, इस एक ऑटोनोमस ऑर्गेनाइजेशन बन गया। आ, किसके अंडर, सोसाइटी रजिस्ट्रेशन एक्ट के अंडर उसका रजिस्ट्रेशन हो गया, ठीक है। इसके तीन कंस्टिट्यूएंट यूनिट है, इसके तीन कंस्टिट्यूएंट यूनिट है, कौन कौन से, सबसे है जे एन एम डी ए, मतलब क्या है जवाहरलाल नेहरू मणिपुर डांस एकेडमी, एक है कथक केंद्र इन दिल्ली, ठीक है, एक है कथक केंद्र इन दिल्ली, एक है ये, अ, जवाहरलाल, अ, नेहरू मणिपुर डांस एकेडमी, ठीक है। और कब ये फाउंड की गई थी, ये वाली जो, अ, जवाहरलाल नेहरू मणिपुर डांस एकेडमी कब फाउंड की गई थी, 1954 में, उसके अगले ही साल, ठीक है। ये देखो भाई, इसके अलावा मतलब दो कंस्टिट्यूएंट यूनिट हमने देख ली, उसके अलावा इसके 5 सेंटर्स भी हैं, ठीक है। इसके अलावा क्या है, इसके 5 सेंटर्स भी हैं, वो, आ, मैंने बताया उसके 5 सेंटर्स भी हैं। वो 5 सेंटर्स कौन कौन से हैं, एक तो है कुडियट्टम केंद्र, कहाँ पे है, तिरुवनंतपुरम में, ठीक है, जो कुडियट्टम केरला में, मतलब जो संस्कृत थिएटर उसको प्रमोट करते हैं। सेकंड है सत्रिया केंद्र गुवाहाटी असम में। एक है नॉर्थ ईस्ट सेंटर, वो भी गुवाहाटी में है, ठीक है। उसके अलावा नॉर्थ ईस्ट डॉक्यूमेंटेशन सेंटर, ये नॉर्थ ईस्ट में है। और एक है छाऊ केंद्र जो मेनली ईस्टर्न इंडिया में है, आप सभी को पता है, ठीक है। तो ये 5 सेंटर्स इसके और भी हैं, ये भी चीज ध्यान रखना, ठीक है। ये देखो भाई और क्या है, संगीत नाटक अकेडमी अवार्ड्स भी दिए जाते हैं, ठीक है, संग-, संगीत नाटक अकेडमी अवार्ड्स भी दिए जाते हैं, ये हाईएस्ट नेशनल रिकॉग्निशन है जो मतलब आर्टिस्ट को दिए जाते हैं, ठीक है। फेलोशिप भी प्रोवाइड करती है, मेनली जो एमिनेंट आर्टिस्ट होते हैं या फिर म्यूजिक, डांस या ड्रामा के स्कॉलर्स होते हैं उनको फेलोशिप भी प्रोवाइड करती है अकेडमी, ठीक है। और 2006 में एक अवार्ड स्टार्ट किया था यंग आर्टिस्ट के लिए, कौन सा अवार्ड, उस्ताद बिस्मिल्लाह खान युवा पुरस्कार, कौन सा, उस्ताद बिस्मिल्लाह खान युवा पुरस्कार भी 2006 में स्टार्ट किया गया था, ठीक है। तो ये चीज ध्यान रखना, कुछ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीजें हैं इसके बारे में और चीज जो मेन वेबसाइट से मैंने उठाई है, ठीक है। और भाई आज क्या है ना, बंदर के हाथ में बंदूक दे दी गई है, देखो ये नया सेटअप है, ठीक है, मेरे को भी उतनी ज्यादा नॉलेज नहीं है इसको चलाने की, तो थोड़ा सा इसे वो करना, ठीक है।
तो हमारा ये वाला क्वेश्चन भी हो जाता है कंप्लीट। आ जाते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमें क्या बोलता है, Indian Council of Social Science Research के बारे में बताना है। Indian Council of Social Science Research के बारे में बताना है। सबसे पहले है कि भाई, अ, I C C, I C S S R provides grants of projects, fellowship and international collaboration to promote research in social science in India. आपको क्या लग रहा है, क्या ऐसा होगा? बिल्कुल भाई, अगर मतलब सोशल साइंस रिसर्च है, इन-, उसकी कोई काउंसिल बनी है तो हो सकता है कि वो मतलब बिल्कुल ये देती है, ग्रांट ऑफ प्रोजेक्ट देती है, फेलोशिप प्रोवाइड करती है, इंटरनेशनल कोलेबोरेशन भी करती है रिसर्च के लिए, को प्रमोट करने के लिए। तो फर्स्ट स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। सेकंड है it studies the impact of various centrally sponsored scheme. बिल्कुल ये बहुत सारे जो सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है उनके इंपैक्ट को भी स्टडी करती है। थर्ड बोल रहे हैं ये Ministry of Social Justice and Empowerment के अंडर आती है, ठीक है। तो ये थर्ड स्टेटमेंट हमारे क्या है, रॉन्ग है। क्यों रॉन्ग है? क्योंकि ये जो हमारी, उम, आई सी एस एस आर है ना, ये क्या है, ये एक ऑटोनोमस ऑर्गेनाइजेशन है और किसके अंडर आती है, मिनिस्ट्री ऑफ एच आर डी के अंडर आती है। किसके under? Ministry of Human Resource and Development के अंडर आती है, ये इसके अंडर नहीं आती है। तो थर्ड स्टेटमेंट रॉन्ग हो जाती है, first and second statement correct है। और हमें क्या बतानी है, करेक्ट स्टेटमेंट ही बतानी है। तो केवल दो ही स्टेटमेंट इसके बारे में हमारे क्या है, करेक्ट है, ठीक है। मैंने बता दिया कि भाई ये रिसर्च को प्रमोट करने के लिए है, ऑटोनोमस ऑर्गेनाइजेशन है, मिनिस्ट्री ऑफ एच आर डी के अंडर ये मतलब बनी है या उसके द्वारा ये फंड होती है। कब बनी है? 1969 में बनी है। कब बनी है ये? 1969 में ये ऑर्गेनाइजेशन बनी है। और किसकी रिकमेंडेशन पे बनी है? उस टाइम पे प्लानिंग कमीशन ने इसकी रिकमेंडेशन दी थी, ठीक है, याद रखना उस टाइम पे प्लानिंग कमीशन ने इसकी रिकमेंडेशन दी थी, उनकी रिकमेंडेशन पे ये मेनली बनी है, ठीक है। तो ये चीज ध्यान रखना, Indian Council of Social Science and Research, ठीक है। अ, हम्म, तो ये, ये चीज होगी हमारी कंप्लीट। और इसके अंडर एक डिवीजन है, याद रखना, एक और चीज इसके बारे में बता देती हूँ। इसके अंडर एक डिवीजन है जिसका नाम है National Social Science Documentation Centre. क्या है? National Social Science Documentation Centre, DOC बोलते हैं इसको, NSSDOC, National Social Science Documentation Centre. ये कब एस्टेब्लिश किया गया था? नेक्स्ट ईयर 1969 में, ये 1970 में ये एस्टेब्लिश किया गया था, ठीक है, एज डिवीजन ऑफ आईसीएसएसआर, ठीक है। ये डॉक्यूमेंटेशन सेंटर है आईसीएसएसआर का, जो प्रोवाइड करता है लाइब्रेरी और इंफॉर्मेशन सपोर्ट सर्विस रिसर्चर को सोशल साइंस में, ठीक है। ये क्या प्रोवाइड करता है? मैंने बता दिया आपको, लाइब्रेरी प्रोवाइड करता है और क्या प्रोवाइड करता है? इंफॉर्मेशन, अ, इंफॉर्मेशन सपोर्ट सर्विसेज प्रोवाइड करता है रिसर्चर को, ठीक है। तो ये चीज होगी हमारी किसके बारे में? आईसीएसएसआर के बारे में। तो क्वेश्चन नंबर 5 हो गया कंप्लीट। आ जाते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा किसके बारे में है? करंट अकाउंट डेफिसिट के बारे में। किसके बारे में है? करंट अकाउंट डेफिसिट के बारे में। भाई देख लेते हैं करंट अकाउंट डेफिसिट के बारे में। सबसे पहले है when the value of goods and services that a country exports exceeds the value of the products it imports, it is known as current account deficit. देखो भाई, करंट अकाउंट डेफिसिट, करंट अकाउंट में डेफिसिट कब होता है, घाटा कब होता है? जब हमारे इंपोर्ट्स तो ज्यादा हो जाते हैं और हमारे एक्सपोर्ट्स कम हो जाते हैं, ठीक है। मतलब इंपोर्ट ज्यादा मतलब हम बाहर वालों को पैसा तो ज्यादा दे रहे हैं और खुद कमा उतना पा नहीं रहे हैं, एक्सपोर्ट्स कम हो रहे हैं, तो हमारा क्या हो जाएगा? करंट अकाउंट डेफिसिट हो जाएगा। इसमें बोल रहे हैं जब गुड्स और सर्विसेज की जो वैल्यू है आ, मतलब जो हम एक्सपोर्ट करते हैं, जब देखो अगर हम कोई चीज़ एक्सपोर्ट ज़्यादा करेंगे और इंपोर्ट जो है हम वो कम करेंगे तो इससे क्या होगा, करंट अकाउंट सरप्लस होगा, ठीक है। इससे हमारा क्या होगा, करंट अकाउंट सरप्लस होगा, डेफिसिट नहीं होगा। तो ये स्टेटमेंट हमारी क्या दे रखी है, रॉन्ग दे रखी है, उल्टी दे रखी है, ठीक है। करंट अकाउंट डेफिसिट तब होगा जब हमारे इंपोर्ट्स ज्यादा होंगे एज कंपेयर टू एक्सपोर्ट्स। तो फर्स्ट स्टेटमेंट क्या होगी, रॉन्ग। सेकंड है if the current account shows a surplus, अगर करंट अकाउंट में सरप्लस है, मतलब ये वाली कंडीशन है, अगर करंट अकाउंट में सरप्लस है इसका मतलब मनी जो है वो कंट्री में फ्लो कर रही है और इससे फॉरेन एक्सचेंज जो रिजर्व है वो भी हमारे बूस्ट हो रहे हैं। बिल्कुल सही स्टेटमेंट है भाई, ये मैंने आपको पहले बता दिया। थर्ड है inflow of remittances are not considered while calculating current account deficit. अब, अब आप एक चीज बताओ भाई, करंट अकाउंट डेफिसिट को कैलकुलेट करते टाइम रेमिटेंसेस के इनफ्लो को भी देखा जाता है, याद रखना रेमिटेंसेस के इनफ्लो को भी देखा जाता है, ठीक है, ध्यान रखना। तो ये स्टेटमेंट हमारी क्या होगी, रॉन्ग होगी। तो ये थर्ड स्टेटमेंट भी हमारी रॉन्ग होगी। तो फर्स्ट करेक्ट बतानी है, तो करेक्ट तो केवल और केवल हमारी एक ही स्टेटमेंट है इसमें, तो हमारा आंसर क्या आ गया, ए, ठीक है। तो ये हो गया हमारा किसके बारे में, करंट अकाउंट डेफिसिट के बारे में। आ जाते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्या है हमारा, लास्ट आइस एरिया, ठीक है, लास्ट आइस एरिया के बारे में बताना है। लास्ट आइस एरिया के बारे में बोल रहे हैं कि last ice area is located in polar deserts of Antarctica. तो आपने अब ये न्यूज में आया था, ठीक है, ये आपने सुना होगा कि लास्ट आइस एरिया एक ऐसा एरिया, एरिया था जो आर्कटिक जो रीजन है उसकी, उसकी मतलब वहां पे प्रेजेंट था, आर्कटिक के आइस में प्रेजेंट था, ठीक है, जो आ, मतलब बिफोर एक्सपेक्टेड मेल्ट हो गया है, ठीक है। ग्रीनलैंड के नॉर्थ में ये एरिया था जो मतलब, मतलब एक्सपेक्टेशन से पहले ही वो हो गया है। तो ये स्टेटमेंट क्या है, बिल्कुल रॉन्ग है कि भाई ये एंटार्क्टिका में प्रेजेंट है, प्रेजेंट था, ठीक है, ये कहाँ पे प्रेजेंट है, आर्कटिक में, सबसे पहली चीज। दूसरी चीज है the area has stopped melting of ice and is strong enough to withstand the effect of global warming. बोल रहे हैं कि यहाँ पे बर्फ पिघलनी बंद हो गई है और ये उतना ज्यादा स्ट्रोंग है कि ये ग्लोबल वार्मिंग के इफेक्ट को के लिए मतलब को विदस्टैंड करने के लिए इनफ है। साइंटिस्ट बोल रहे हैं कि ये इनफ था, ठीक है, ये इनफ था, लेकिन अब वहाँ पे आइस ही नहीं है, ठीक है, वो पूरा ही मेल्ट हो गया है, ठीक है, वो पूरा ही मेल्ट हो गया। तो ये इंपॉर्टेंट न्यूज़ थी तब की, तो इसीलिए ये नहीं है कि ये मतलब इसने स्टॉप मेल्टिंग कर दिया, वहाँ पे पूरा ही मेल्ट हो गया है, ठीक है। तो सेकंड स्टेटमेंट भी हमारी क्या होगी, रॉन्ग होगी। तो आ, हमें बतानी है इनकरेक्ट स्टेटमेंट, तो दोनों ही स्टेटमेंट हमारी इनकरेक्ट है, दोनों ही स्टेटमेंट हमारी इनकरेक्ट है, तो हमारा आंसर क्या आ जाता है, सी, ठीक है, लास्ट आइस एरिया के बारे में। तो ये क्वेश्चन हो गया हमारा कंप्लीट। आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमें क्या बोलता है, हमें बताना है किसके बारे में, फ्लैश फ्लड्स के बारे में बताना है। फ्लैश फ्लड्स के बारे में सबसे पहले flash floods occur in short span of time and are highly localised. आप अभी देखो हिमाचल में मतलब आई थी ना फ्लैश फ्लड, तो ये शॉर्ट स्पैन ऑफ टाइम में होती है और हाईली लोकलाइज्ड होती है, बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। In India flash floods are often associated with cloud burst, मतलब इंडिया में फ्लैश फ्लड जो है ऑफन एसोसिएटेड होती है क्लाउड बर्स्ट से, उस टाइम पे क्लाउड बर्स्ट हो जाता है, बिल्कुल सही है। थर्ड है flash flood do not occur where rivers are narrow and steep. देखो ऐसी जगह पे फ्लैश, फ्लैश फ्लड्स होते हैं जहाँ पे रिवर जो नैरो होती है और स्टीप होती है, ऐसा नहीं है कि वहाँ पे नहीं होती है। तो ये स्टेटमेंट क्या होगी, रॉन्ग होगी। हिमाचल का आपने केस देखा होगा। हमें बतानी है करेक्ट स्टेटमेंट, तो करेक्ट तो केवल दो ही स्टेटमेंट है। थर्ड स्टेटमेंट इसमें क्या है हमारी, करेक्ट नहीं है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन क्या हो गया हमारा, जो भी हो गया हो गया, ठीक है, तो करेक्ट हो गया, करेक्ट स्टेटमेंट बतानी थी, तो क्वेश्चन नंबर थर्ड आंसर हो गया बी। आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, सॉरी नेक्स्ट क्वेश्चन हमें क्या बोलता है, रेलवेज के बारे में बोला ना कि first railway in India came into being in 1800s and were constructed and operated by private companies. बोल रहे हैं कि, कि क्या नाम लेते हैं, फर्स्ट रेलवे जो इंडिया में आई थी वो 1800s में आई थी और मेनली प्राइवेट कंपनीज ने उसको ऑपरेट किया था। आप सभी को पता है भाई, उसी टाइम पे आई थी और प्राइवेट कंपनी ही उस टाइम पे लेके आई थी। सेकेंड है government of India act 1935 mentions about safety of railway, railway operations, बिल्कुल ये भी मेंशन करती है। तो दोनों ही स्टेटमेंट इसके बारे में हमारी क्या करेक्ट है और करेक्ट ही पूछा है, तो हमारा आंसर क्या हो गया, सी। ठीक है, सिंपल सा क्वेश्चन था। आ जाते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे, या फिर बोल सकते हैं लास्ट क्वेश्चन पे। सबसे पहले है कुछ स्टेटमेंट्स को कंसिडर करना है। सबसे पहले नार्को एनालिसिस क्या होती है, पॉलीग्राफ टेस्ट क्या होता है, और फिर दोनों के बारे में बोल रहे हैं, ठीक है। सबसे पहले है नार्को एनालिसिस बोल रहे हैं कि ये उस अजम्पशन पे बेस होती है कि फिजियोलॉजिकल रिस्पॉन्सेज ट्रिगर होंगे जब कोई भी पर्सन लाइन हो, when a person is lying are different from what they were. बोले कि नार्को एनालिसिस ऐसा टेस्ट होता है जिसमें फिजियोलॉजिकल रिस्पॉन्सेज जो होते हैं वो चेंज हो जाते हैं। सेकंड बोल रहा है पॉलीग्राफ टेस्ट, इसमें एक ड्रग को इंजेक्ट किया जाता है बॉडी के अक्यूज्ड के अंडर और जिसमें हिप्नोटिक या सिडेटेड स्टेट में वो चला जाता है और उसकी इमेजिनेशन न्यूट्रलाइज हो जाती है। तो आप सभी को पता होगा भाई नार्को एनालिसिस ये वाली होती है जिसमें ड्रग को इंजेक्ट किया जाता है। कौन से ड्रग को इंजेक्ट किया जाता है, शायद आपने नाम भी सुना होगा, सोडियम पेंटा, आ, क्या बोलते हैं, सोडियम पेंटोथाल, ठीक है, सोडियम पेंटोथाल होती है एक, ठीक है, उसको इंजेक्ट किया जाता है। तो इसको इंजेक्ट किया जाता है बॉडी के अक्यूज्ड के अंदर, जो वो ड्रग बंदे को सिडेटेड स्टेट में ले जाती है जहाँ पे उसकी इमेजिनेशन न्यूट्रलाइज हो जाती है और वो सच्ची बोलेगा, ठीक है, उसको बोलते हैं। फिर है उसको बोलते हैं नार्को एनालिसिस। फिर है पॉलीग्राफ। पॉलीग्राफ ये वाला टेस्ट होता है जहाँ पे फिजियोलॉजिकल रिस्पॉन्सेज को देखा जाता है, ठीक है, जहाँ पे क्या हो जाता है, एक अजम्पशन लिया जाता है कि फिजियोलॉजिकल रिस्पॉन्सेज जो है वो ट्रिगर्ड हैं पर्सन्स के ड्यू टू उसके खाने से। थर्ड है both narco and polygraph test have been proved scientifically 100% success rate. तो याद रखना 100% सक्सेस रेट तो किसी भी साइंटिफिक इंस्ट्रूमेंट की नहीं होती है, ठीक है। तो ये स्टेटमेंट हमारी क्या है ना, कोई भी मेथड इसमें से 100% प्रूवन नहीं है, यही मेडिकल फील्ड में मतलब कंटेंशियस इशू रहता है। तो ये स्टेटमेंट हमारी क्या होगी, रॉन्ग होगी। तो हमें बतानी है करेक्ट स्टेटमेंट, तो करेक्ट तो भाई फर्स्ट भी रॉन्ग है, सेकंड भी रॉन्ग है और थर्ड भी रॉन्ग है, तीनों ही स्टेटमेंट हमारी रॉन्ग है। तो करेक्ट बतानी है भाई, करेक्ट तो एक भी नहीं है इसमें। तो इसका आंसर हमारा क्या हो गया, डी, ठीक है, इसका आंसर हमारा क्या हो गया, डी। तो गाइज इसी नोट पे आज के हमारे टोटल 10 क्वेश्चन हो जाते हैं कंप्लीट। आज का नया सेटअप था, सो प्लीज स्टार्टिंग में जो भी मैं धीरे धीरे जो भी जैसे गलती हुई तो उसको थोड़ा साइड करना, डेली बेसिस पे क्वेश्चन करो, ठीक है, और डेली बेसिस पे ऐसे ही जुड़े रहो गाइस, प्लीज़ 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 हमारी सीरीज के साथ ऐसे ही जुड़े रहो, ठीक है। आज तो मैंने खुद को ही रोस्ट भी कर दिया, ठीक है, कि बंदर के हाथ में बंदूक भी दे दी। तो चलिए गाइस इसी नोट पे आज का लेक्चर खत्म करते हैं। Thank you very much, bye bye.